पटियाला सब्जी मंडी में निहंगों के हमले में बुरी तरह घायल होने वाले पंजाब पुलिस के एसआई हरजीत सिंह को प्रमोट करके सब इंस्पेक्टर बना दिया गया है। उनकी बहादुरी और साहस को देखते हुए यह फैसला लिया गया है। इसके अलावा हमले में घायल हुए तीन पुलिसकर्मियों को DGP मेडल से सम्मानित किया गया है। दरअसल पंजाब के पटियाला सब्जी मंडी में कर्फ्यू का पालन करवाने के दौरान निहंगों ने पुलिस दल पर हमला बोल दिया था। इस दौरान हरजीत सिंह ने बहादुरी और साहस के साथ हमलावरों का मुकाबला किया था। इस हमले में हरजीत सिंह का हाथ तलवार से कट गया था, जबकि पंजाब पुलिस के तीन पुलिसकर्मी घायल हो गए थे। इसके बाद हरजीत सिंह को चंडीगढ़ पीजीआई में भर्ती कराया गया था, जहां डॉक्टरों ने लंबी सर्जरी के बाद उनका हाथ जोड़ दिया था। पंजाब के DGP दिनकर गुप्ता ने मुख्यमंत्री कैप्टन अमरिंदर सिंह से सलाह मशवरा करने के बाद हरजीत सिंह को प्रमोट करके और तीन पुलिसकर्मियों को पुरस्कृत करने का फैसला लिया। हरजीत सिंह के अलावा जिन पुलिसकर्मियों को DGP मेडल से नवाजा गया है, उनमें पटियाला सदर पुलिस स्टेशन के SHO inspector Bikchar Singh, SI Raghbir Singh और एसआई राज सिंह शामिल हैं। आपको बता दें कि चीन के वुहान शहर से फैले कोरोना वायरस ने BHARAT समेत पूरी दुनिया को चपेट में ले लिया है। इस जानलेवा वायरस को रोकने के लिए मोदी सरकार ने देशव्यापी लॉकडाउन कर रखा है। पंजाब सरकार ने सख्ती दिखाते हुए कोरोना वायरस को फैलने से रोकने के लिए कर्फ्यू लगा रखा है। कोरोना वायरस से लोगों को बचाने के लिए पुलिसकर्मी और मेडिकल स्टाफ जी जान लगा रहा हुआ है। इस दौरान देश के कई हिस्सों में पुलिसकर्मियों और मेडिकल स्टाफ पर हमले की खबर मिल रही है। आपको बता दें कि कोरोना ने पूरी दुनिया को बदल कर रख दिया है। BHARAT समेत कई देशों में लॉकडाउन लगा दिया गया है। इसके बावजूद BHARAT समेत विश्व भर में कोरोना वायरस के मरीजों की संख्या में तेजी से इजाफा हो रहा है। अब तक BHARAT में कोरोना वायरस के बारह हज़ार सात सौ अट्ठावन से ज़्यादा केस हो चुके हैं, जिनमें से 420 लोगों की मौत हो चुकी है। वहीं दुनिया भर में कोरोना वायरस के मरीजों की संख्या बीस लाख सत्तर हज़ार से ज़्यादा हो चुकी है, जिनमें से एक लाख अड़तीस हज़ार से ज़्यादा लोगों की जान जा चुकी है।